Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Aarti and you are watching learning by Aarti. So guys, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ niine ब्रांड के पैड का रिव्यू। और ये जो niine ब्रांड है का जो पैड है ये है ultra thin वेरिएंट में, और इसका जो है रेगुलर साइज़ में मैंने ड्राई कंफर्ट का और ड्राई कंफर्ट का एक्सेल का पैड का रिव्यू ऑलरेडी कर चुका है। इवन इसका जो एक वेरिएंट है वो है नेचुरली सॉफ्ट, उसका भी मैंने रिव्यू कर चुका है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए हम इस वीडियो में फ़िलहाल इस पैड के बारे में पूरी डिटेल जानेंगे। सो, सबसे पहले अपना काम क्या होता है, पैकेजिंग के बारे में डिटेल जाना। तो पैकेजिंग के बारे में डिटेल जान लेते हैं। तो सबसे पहले प्राइस की बात करूँ तो प्राइस है फोर्टी रुपीज़ और फोर्टी रुपीज़ में आपको सिक्स पैड रिसीव होगा। और यहाँ फ्रंट में आप देख सकते हो लिखा हुआ है niine ultra thin, और यहाँ लिखा है fluid lock technology, dry and fresh feel, anti odour और एक्स्ट्रा लॉन्ग यहाँ पे दिया गया है। और ये आप देख सकते हो ये जो पैकेट है ये ओपन हियर यहाँ पे मेंशन है, मीन्स ये ओपन सील करने वाला है। तो this is the best part. क्यों? क्योंकि इससे क्या होगा ना, एयर के कांटेक्ट में नहीं आएगा। लेकिन इसका पैड जो है ऑलरेडी डिस्पोजल से रैप होके आता है, डिस्पोजल पेपर जो कवर होता है उससे रैप होके आता है, तो उससे भी कोई टेंशन नहीं है। uh, लेकिन एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन रहती है। तो I am really fall in love with this packaging. और मैं इस टाइप का जो पैड का पैकेट है फर्स्ट टाइम देख रही हूँ अपनी लाइफ में, मैंने इस टाइप कभी नहीं देखा है। और यहाँ पे जैसे कि आप जानते हैं ना, साइड में मैन्युफैक्चर, प्रोडक्शन वगैरह इन सब की डिटेल होती है, प्लस कस्टमर केयर का नंबर होता है, तो वो सारी चीज़ें थी, तो अपन उसको इग्नोर करते हैं। तो बैक साइड में क्या लिखा है वो पढ़ लेते हैं। तो बैक साइड में देखो आपको यहाँ पे niine में लिखा हुआ मिल जाता है और एमआरपी और सिक्स पैड आपको रिसीव होने वाले हैं वो भी लिखा हुआ है। और यहाँ पे इनके नीचे तीन क्लेम दिए गए हैं, तो वो हम पढ़ लेते हैं। पहला क्या क्लेम है, fresh fragrance, capture and lock odour to make you feel fresh, ये पहला है। सेकंड क्या है, fluid lock technology, convert fluid into gel to keep you feel dry. And the third one is dry feel cover, clean dry protections to make you feel comfortable. तो ये तीन इनके क्लेम्स हैं। मीन्स आपको फ्रेश फ्रेगनेंस मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा बैड स्मेल आने लगती है जब ब्लीडिंग होने लगती है और पैड एब्जॉर्व करने लगता है उस टाइम पे। और ये बोल रहा है कि आपका जो फ्लूइड होगा उसको ये जेल में बदल देगा, तो लीकेज की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसका मतलब ये हुआ। और क्लीन ड्राई प्रोटेक्शन मीन्स आपको ड्राई फील होने वाला है। सो गाइज़ अब क्या रह गया है, ओपन करके देख लें क्या। तो चलिए हम पैड को अब ओपन करते हैं। और वापस से बता रही हूँ, जितने भी इसके वेरिएंट है मैं सारे यूज़ कर चुकी हूँ और इवन रिव्यू भी मैंने दे चुका है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड है, तो जाइए और चेक कीजिए। और ये है ओपन वाला करने वाला, यहाँ से आपको फिर ये पैड निकालने के बाद सील कर देना है। और niine pad जितने भी हैं ना सारे रिलीज पेपर के साथ आते थे, और ये वाला जो आया है वो डिस्पोजल कवर के साथ आया है, तो आप पैड को यूज़ करने के बाद इसमें डिस्पोज कर सकते हैं। लेकिन मुझे वो वाला ज़्यादा अच्छा लगता था जिसमें अलग से आपको डिस्पोजल बैग मिलता था, ये थोड़ा डिस्पोजल कवर हुआ, ठीक है ना। आप देख सकते हो ना कितना यूनिक है। जो बाकी और जो मैंने पैड आपको दिखाए हैं niine के, तो उनमें ऐसा नहीं है, ये डिस्पोजल कवर नहीं है, लेकिन इसमें आपको डिस्पोजल कवर मिल रहा है, क्योंकि डिस्पोज़ल बैग भी नहीं दिया गया है इसमें, इसीलिए डिस्पोज़ल कवर है तो ठीक है ना, आपको डिस्पोज़ल कवर तो मिल रहा है कम से कम। तो एक और चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली है, जितने भी आपने niine के पैड के पैड यूज़ किए होंगे ना, सारे सॉफ्ट होंगे, कॉटनी फील टाइप कराने वाले होंगे। लेकिन ये वाला जो है ना, जो लेयर है ना इसकी प्लास्टिक की है। इवन मैं भी शॉक्ड हो गई थी जब मैंने देखा था कि ये प्लास्टिक की लेयर है। मैं ऐसा जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी ना इससे वैसी बिल्कुल भी नहीं थी। लेकिन हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो प्लास्टिक जो अपन फील करते हैं ना दूसरे पैड में, तो वैसा वाला फील नहीं होने वाला है। इसको अगर आप टच ही करोगे ना तो वो जो हार्डनेस सी फील होती है ना प्लास्टिक में, वैसा बिल्कुल भी नहीं है। इवन ये चीज़ मुझे ऐसी लगी कम से कम प्लास्टिक की लेयर दी तो है, लेकिन कम से कम थोड़ा सॉफ्ट तो है, इतना भी हार्ड नहीं है बाकी जो अदर जो पैड होते हैं उनमें फ़ील होता है। इवन पैड के पैकेजिंग के ऊपर भी मेंशन नहीं था कि आपको सॉफ्ट कुछ फील होने वाला है, कोई क्लेम नहीं था सॉफ्टनेस को लेके। और बाकी जो इसके वेरिएंट है उनमें ये सारी चीज़ें मेंशन थी कि सॉफ्ट होगा, कहीं ना कहीं एक वर्ड दिया गया था, लेकिन इस पैड में एक भी वर्ड कहीं ऐसा मैंने नहीं पढ़ा जहाँ पे लिखा हुआ है सॉफ्टनेस के बारे में। तो सॉफ्टनेस की अगर आप उम्मीद कर रहे हो इससे तो वैसा बिल्कुल नहीं है। सो uh, गाइज़ अब अपन क्या करते हैं ना, जो इनके क्लेम्स हैं उसको लेके साथ में चलते हैं और इसको अपन कंपेयर uh, करते हैं कि कैसा है ये पैड। तो पहले क्या लिखा है क्लेम, फ्रेश फ्रेगनेंस का लिखा है, तो फ्रेगनेंस इसकी अच्छी खासी है और डिपेंड ये भी करता है कि आप इसको कितने लॉन्ग लास्ट टाइम तक यूज़ करते हो। ज़्यादा टाइम तक यूज़ करोगे तो क्या होता है ना, पीरियड्स का जो वो जो होता है ना ब्लड होता है, तो उससे क्या होता है ना, एक टाइम पे स्मेल आने लग जाती है, तो ज़्यादा देर तक यूज़ मत कीजिएगा। तो फ्रेगनेंस जो है इसकी वो अच्छी खासी है। और एक है फ्लूइड लॉक टेक्नोलॉजी जो जेल में कन्वर्ट करता है, तो that is the best part. ये एब्जॉर्ब जो एब्जॉर्ब करने की जो इसकी कैपेसिटी है ना बहुत अच्छी है। मैं मैं रियली में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई इसकी एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी। अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। ड्राई फील के बारे में अगर मैं बात करूँ तो देखिए क्या होता है ना, ये प्लास्टिक कवर वाली ना एब्जॉर्ब कर लेती है, ड्राई तो फील कराती है, लेकिन क्या होती है ना एक टाइम पे चिपकने लग जाती हैं, तो वो चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा गंदी लगती है। तो इसलिए इस चीज़ में मुझे बहुत ज़्यादा इसका बेकार पार्ट लगा। अगर कोई मुझे कहे कि दीदी आप इस पैड को दोबारा ट्राई करना चाहोगी तो रियली मेरे लिए डिफ़िकल्ट है यस कहना, क्योंकि जो प्लास्टिक टाइप की जो होती है ना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती है। I really hate that all kind of pads. और एक और चीज़ बता दूँ, ये ट्रैवल फ्रेंडली है, आप इसको ट्रैवल करते टाइम कहीं पे हो तो आप इसको ले जा सकते हो। uh, इसकी जो पैकेजिंग है बहुत अच्छी खासी है, ट्रैवल फ्रेंडली है। अगर आपको नहीं मीन्स ऐसा नहीं है कि सबका पॉइंट ऑफ व्यू जो मेरा है वैसा ही रहे, है ना। आप इसको ट्राई करके देखिए, हो सकता है आपका जो एक्सपीरियंस हो वो इससे अच्छा हो, मुझसे भी अच्छा हो। तो पहले खुद भी ट्राई कीजिए। मैं तो यहाँ पे अपना जो है एक्सपीरियंस वो शेयर कर रही हूँ आपके साथ, जो मैं फ़ील करती हूँ। वो ज़रूरी नहीं है ना कि आप भी वही फ़ील करते हो, है कि नहीं।
अगर मैं इसको रिकमेंड करने की बात करूँ तो मैं इसको हाईली रिकमेंड नहीं करूँगी, क्योंकि अगर आप भी वही हो जो मैं सोचती हूँ कि प्लास्टिक वाले पैड सूटेबल नहीं होते तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगी। लेकिन आपको प्लास्टिक वाले पैड से कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्लास्टिक वाली जो लेयर वाले पैड है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हो। बहुत अच्छा पैड है, क्वालिटी भी इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है। रुपीज़ फोर्टी में आपको अल्ट्रा थिन पैड मिल रहा है, सिक्स पैड मिल रहा है, ट्रैवल फ्रेंडली पाउच जो पैकेट है वो मिल रहा है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। और गाइज एक और डाउट होता है सबको मेनली कि दीदी इसको परचेज़ कहाँ से करना है। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं दीदी इसको परचेज़ कहाँ से करें, तो देखिए अगर पॉसिबल होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप वहाँ से परचेज़ कर लीजिएगा। अगर लिंक मुझे नहीं मिल पाती है तो मैं वो वेबसाइट का जो साइट है, जो भी ऐप है, तो मैं उसका नाम मेंशन कर दूँगी, तो आप वहाँ से सर्च करके परचेज़ कर लीजिएगा। सो गाइज़ उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुई होगी, और अगर स्टिल कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, मैं अवेलेबल रहूँगी आपको आंसर देने के लिए। सो गाइज़ तब तक के लिए बाय बाय।